ऐसी कई बहतरीन ओन स्क्रीन जोडिया रही है जो हमेशा फिल्मों को हिट कराने में कामयाब रही चाहे वो राज कपोर नर्गिस हो, दिलीप कुमार वैजनती माला हो, अमिताब बच्चन रेखा हो या शाहरुक का जोल ऐसी कई जोडिया है जो यादगार है और सुपर हिट भी, इन जोडियों के कारण ही बॉलिवुड प्रसिद्धी की उचायों को छू रहा है हाला कि कुछ शांदार पुरुष जोडिया भी रही है, जो मनोरंजन करने, हसाने और हमें रुलाने में भी कामयाब रही यहाँ उन में से कुछ सफल जोडियों के बारे में आज बात करेंगे, जिन्होंने अपनी जोडि के दम पर दरजनों फिल्में हिट करवाए परेश रावल और अक्षय कुमार इस जोडियों ने एक साथ बाइस फिल्में की है, जिन्में हेरा फेरी सीरीज, ओ माइ गौड, आवारा पागल दिवाना, गरम मसाला, विल्कम के अलावाद कई अन्य फिल्में शामिल है शारुख खान और अनुपम खेर, कुछ-कुछ होता है, हैपी न्यू यर, डर, जब तक है जान, जैसी कुल तेरा फिल्मों में साथ में काम किया है गोविंदा और जौनी लीवर, ऐसी ही एक और बेहत पसंद की जाने वाली जोडी है, गोविंदा और जौनी लीवर की हर फिल्म में उनकी जोडी ने जो हसी का दौर शुरू किया वो वाकई अद्बुत था और शुक्र है कि हमें 29 ऐसी फिल्में मिली है जहां ये जोडी हमारा मनोरंजन करने के लिए एक साथ हाई है, जिसमें दूले राजा हद कर दिया आपने अनारी नमबा वन, कुवारा, जोरू का गुलाम, जैसे नाम शामिल है अनिल कपूर और जैकी श्रॉफ में परिंदा, कर्मा, कभी ना कभी जैसी 12 फिल्में एक साथ की है अमिताब बच्चन और शाहरु खान इस जोडी ने एक साथ आठ फिल्में की है जैसे मोहबबते, कभी खुशी कभी गम, वीर जारा, कभी अल्विदा न कहना, भूटनात और भी बहुत कुछ एक और जोडी है जिसने नब्वे के दशक में खूब धमाल मचाया, वो जोडी कादर खान और गोविंदा की थी इसमें कोई आश्चरे नहीं कि वे दर्शकों के बीच पूरी तरह से हिट रहे क्योंकि उन्होंने दूलहे राजा, कुली नंबर वन, हीरो नंबर वन, राजा बाबु जैसी 41 फिल्मों में एक साथ अभिने किया अक्षय कुमार और सुनील शेटी, इनकी जोडी बॉलिवुट की सबसे हिट जोडी है ये दोनों अब तक 16 से अधिक फिल्मों में साथ नजर आ चुके है इनमें से अधिक तर फिल्में हिट रही है अक्षय और सुनील की जोडी वक्त हमारा है हम है बेमिसाल, सपूद, मोहरा, हीलो इंडिया, दूई योधा, अन, हेरा फेरी, जानी दुश्मन, धरकन, देदनादन, दीवाने हुए पागल, आवारा पागल दिवाना, फिर हेरा फेरी, थैंक्यू, इन फिल्मों में नजर आ चुके है धर्मेंद्र और जितेंद्र, बॉलीवुड के हीमें धर्मेंद्र और जंपिंग जैक जितेंद्र की जोडी सत्तर के दशक से लेकर नब्बे के दशक तक कई फिल्मों में नजर आए थी इन में धर्म वीर, दा बनिंग ट्रेन, समराथ, बदले की आग, सोने पे सोहागा, किनारा, हम सब चोर है, जानी दोस्त, नफरत की आन्दी पापी देवता, जान हतेली पे, धर्म कर्मा, दा गोल्ड मैडल फिल्में शामिल है अमिताब बच्चन और धर्मेंड, इस जोरी को आज भी बॉलिवुड की सबसे बैतरीन जोरी मानी जाती है ये दोनों दिगगज शोले समेत कई अन्य फिल्मों में साथ नजर आये थे इनमें शोले, चुपके चुपके, राम बलराम, सिनेमा सिनेमा, सूर्मा भोपाली, चरंदास जैसी फिल्म में शामिल है दोस्तों आपको बॉलिवुड की सबसे बैतरीन जोरी कौन सी लगती है कृपया कमेंट बॉक्स में जरूर बताए और अगर आप बॉलिवुड फिल्मों में रूची रखते है तो हमारा चैनल जरूर सबस्क्राइब कीजिएगा